गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स ना बाहर निकलें, ना किसी को बुलाएं, कोरोना की चेन तोड़ें, ना हाथ मिलाएं, ना गले लगाएं, सार्वजनिक दूरी भी बनाए रखें। Bhavana Bhatnagar JHS Mohanpur Bithrii Chainpur Bareilly. आज हम पढ़ेंगे verbs. Verbs words that describe actions. कोई भी शब्द जो हमें किसी एक्शन के बारे में बताते हैं कि हम कोई कार्य कर रहे हैं, that is known as verb. जैसे प्लेइंग खेलना, डांसिंग और सिंगिंग। सिंगिंग मतलब गाना। कोई भी कार्य, ये देखिए तीन आपको शब्द दिए, प्लेइंग खेलना, डांस करना और सिंगिंग गाना गाना, ये सब वर्ब्स में आते हैं, कोई भी हम कार्य करने को। दूसरी परिभाषा लेते हैं, उसमें दिया है verbs are words that show actions. कोई भी कार्य करने के जो शब्द हैं उसको हम वर्ब कहते हैं। और विस्तार से थोड़ी सी डेफिनेशन को समझेंगे। A words that tells us what a person, an animal or a thing does is a doing word, action verb. जो भी किसी व्यक्ति, जानवर या वस्तु के कार्य करने की बात को बताएंगे वही शब्द वर्ब यानी क्रिया कहलाएंगे। देखिए यहाँ पर मैंने एक छोटा सा पोस्टर और बनाया है, वर्ब्स एक्शन वर्ड्स, कोई भी कार्य करना बताते हैं। I can, हम क्या कर सकते हैं, रीड पढ़ सकते हैं, राइट लिख सकते हैं, रन दौड़ सकते हैं, प्ले खेल सकते हैं, ईट खा सकते हैं, स्लीप सो सकते हैं, स्विम तैर सकते हैं। तो हम ये सब कार्य कर सकते हैं और कार्य है तो इसलिए these all are verbs. Again हम अपनी इसी की बुक में देखेंगे जो हमने बनाई है। I can play, swim, write, paint, run. मैं खेल सकता हूँ, तैर सकता हूँ, लिख सकता हूँ, भा दौड़ सकता हूँ और रंग कर सकता हूँ। इसको हमने सेंटेंस में भी बनाया है। I can play, मैं खेल सकता हूँ। I can swim, मैं तैर सकता हूँ। I can write, मैं लिख सकता हूँ। I can run, मैं दौड़ सकता हूँ। I can paint, मैं रंग सकता हूँ। इसी में आगे देखिए चित्रों के माध्यम से राइटिंग यानी कि ये वर्ब है, राइटिंग is a verb. काम कर रहा है, काम करने को वर्ब कहते हैं। रीडिंग, पुस्तक पढ़ रहा है, रीड कर रहा है, तो रीडिंग is a verb. लड़की डांस कर रही है, dancing, so dancing is a verb. Jumping, लड़की जंप कर रही है जिम्नास्टिक में, सो she is jumping, तो जंपिंग is a verb. आइए हम यहाँ पर और आगे थोड़ा सा देखते हैं।
ये हमारे नाउन हैं, हमें बेटा कंफ्यूज नहीं होना। Now this is bird. और बर्ड क्या क्या कर सकती है, उसके एक्शन वर्ब क्या है, वो क्या क्या काम कर सकती है, that will be verb. Fly उड़ सकती है, सिंग गाना गा सकती है। तो बर्ड is a noun और action words are fly and sing, वो गा सकती है और उड़ सकती है। दूसरा लिया है मंकी। मंकी can jump, बंदर जंप कर सकता है, कूद सकता है, क्लाइंब डालियों पर चढ़ सकता है। तीसरा लेंगे बेबी, छोटा बच्चा क्या क्या कर सकता है, क्राई रो सकता है, लाफ हंस सकता है। चौथा लेंगे डॉग, जानवर, डॉग जो है वो कुत्ता, बार्क भौंक सकता है, रन भाग सकता है। स्टूडेंट, जितने भी छात्र हैं वो क्या कर सकते हैं, रीड पढ़ सकते हैं, राइट लिख सकते हैं। सो, इस तरह से हमको किसी भी कार्य करने को जो है that is known as verb. फिर से सेंटेंस लेते हैं, Meena is dancing, so dancing is a verb. Teacher is teaching, teacher पढ़ा रही है, सो टीचिंग पढ़ाना is a verb, क्रिया है। फादर is cooking, अब माहौल बदल गया है, देखिए पिताजी खाना बना रहे हैं। Father is cooking, father is cooking खाना बना रहे हैं, so cooking is a verb. Mother is driving, माताजी गाड़ी चला रही हैं, सो मदर is driving गाड़ी चलाना, so driving is a verb. Brother is playing, भाई खेल रहा है, तो playing is a verb. Sister is singing, बहन गाना गा रही है, so singing is a verb. So this is verb in a very simple manner. Verbs are action words. Verbs, words that describe action, playing, dancing and singing. Again, these all are verbs: read, write, play, run, sleep, eat and swim. Okay, thank you. Be safe. Stay at home.